आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, दिया गया प्रश्न है, प्रेरित विद्युत वाहक बल की स्वयं की कोई दिशा नहीं होती, यह गणना कीजिए। तो प्रेरित विद्युत वाहक बल सबसे पहले उत्पन्न क्यों होता है? तो फैराडे के नियम के अनुसार क्या होता है, जब भी किसी दोस्तों कुंडली से या चालक से फ्लक्स में परिवर्तन किया जाए, तो मान लें कि यहाँ पे चुंबक क्या कराई जा रही है, एक चुंबक की जिसका दोस्तों ध्रुव प्रबलता है, इस चुंबक को क्या कर रहे हैं, इस कुंडली के आसपास बार बार पास में ला रहे हैं और दूर ले जा रहे हैं। तो क्या हो रहा है, यहाँ पर जो कुंडली से गुजरने वाला फ्लक्स, या हम लोग कह सकते हैं फ्लक्स क्या होता है, फ्लक्स जो लंबवत गुजरने वाली बल रेखाओं की संख्या होगी इस कुंडली से, वही क्या होगी, फ्लक्स। ठीक है, तो फ्लक्स में क्या हो रहा है, समय सापेक्ष परिवर्तन हो रहा है और समय सापेक्ष परिवर्तन के कारण क्या होता है, विद्युत वाहक बल प्रेरित होता है। यह फैराडे का नियम था। परंतु फैराडे के द्वारा ईएमएफ उत्पन्न होने के नियम देने के पश्चात लेंज के द्वारा यह नियम बताया गया कि अगर जब भी किसी कुंडली के पास में चुंबक को गतिशील करवाया जाता है, चुंबक को पास में लाया जाता है, तो कुंडली में क्या होता है, प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है। और यह प्रेरित विद्युत वाहक बल कुछ इस प्रकार से उत्पन्न होता है कि यह उसी चीज का विरोध करने लगता है जिसके कारण यह स्वयं उत्पन्न होता है। ठीक है, तो इसीलिए इसका जो चिन्ह दिया जाता है वह क्या कर रहे हैं दोस्तों, ऋणात्मक चिन्ह दिया जाता है। मतलब क्या, जैसे कि देखिए इस चुंबक को इस कुंडली के पास में जैसे ही लाया गया तो यहाँ से जो गुजरने वाले फ्लक्स का मान है वो कैसा हो जाएगा, अधिक हो जाएगा। और फ्लक्स का मान अधिक हो जाने के कारण जो यहाँ चुंबक दोस्तों एन ध्रुव है, तो यह क्या करेगा, यह कुंडली के पास में उपस्थित ध्रुव को भी, जो कुंडली है उसको भी क्या कर देगा, एन कर देगा। अब चूंकि एन एन में क्या होने लगेगा, आपस में प्रतिकर्षित होने लगेगा। प्रतिकर्षण बल एफ के विरुद्ध क्या कर रहे हैं हम, फिर भी हमारा जो चुंबक है उसको कुंडली के पास में लेके जा रहे हैं। तो इसी प्रतिकर्षण बल के कारण अब क्या होगा कि जो किया गया कार्य है दोस्तों, वो उसकी जो यांत्रिक ऊर्जा है वो काय में रूपांतरित हो जाती है, वह विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित हो जाती है। और इस प्रकार से दोस्तों क्या होता है, विपरीत दिशा में, या हम लोग कह सकते हैं कि वामावर्त दिशा में, ठीक है, जब एन सिरे को पास में लाया जाता है तो वामावर्त, या आप इसको कह सकते हैं घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में क्या होती है, विद्युत धारा प्रेरित होने लग जाती है। और इस विद्युत धारा के प्रेरित होना का मतलब क्या होता है, यह इस प्रकार से प्रेरित होगी कि ये दोस्तों जो एन है ना, एन को प्रतिकर्षित भी करेगा, ठीक है, और जैसे ही दूर लेके जाएंगे तो विद्युत धारा की जो दिशा है वो पलट जाएगी या विपरीत हो जाएगी। और दोस्तों फिर क्या होगा, इनमें ये जो अभी एन सिरे पर है या एन ध्रुव पर है वो फिर कैसा हो जाएगा, एस ध्रुव हो जाएगा। तो देखिए अब जैसे ही इसको दूर लेके गए हैं तो इसका जो सिरा है अर्थात प्रेरित धारा की जो दिशा है वो परिवर्तित हो गई है। तो दोस्तों यहाँ पे जो उत्पन्न विद्युत वाहक बल होता है वह प्रेरित धारा के रूप में क्या होता है, परिवर्तित हो जाता है। तो ये प्रेरित धारा की दिशा कुछ इस प्रकार से होती है कि दोस्तों ये कुंडली का सिरा अब क्या कहलाएगा, यह दक्षिणी सिरा कहलाएगा, क्योंकि अब जो धारा की दिशा हो जाएगी वो कैसी हो जाएगी, वह दक्षिणावर्त दिशा हो जाएगी।
और इस दक्षिणावर्त दिशा के कारण हम लोग कह सकते हैं कि यह दक्षिणी ध्रुव अब क्या करेगा, यह जो उत्तरी ध्रुव है इसमें क्या होगा, इन दोनों में यहाँ पर परस्पर क्या लगेगा, आकर्षण बल लगेगा, ठीक है। इसके कारण इस तरफ और दोस्तों इसके कारण इस तरफ आकर्षण बल कार्य करेगा। इसके कारण अब यहाँ पर क्या कर रहे हैं, दूर ले जा रहे हैं। तो यांत्रिक ऊर्जा क्या हो रही है दोस्तों, हम लोग कह सकते हैं कि दूर ले जाने के कारण अर्थात आकर्षण बल के परस्पर विपरीत दिशा में हम लोग कार्य कर रहे हैं, तो इसके कारण अब फिर से क्या होगा, यहाँ पर जो धारा है वह प्रेरित होकर के विपरीत दिशा में बहने लगेगी और यही क्या कहलाता है दोस्तों, लेंज का नियम कहलाता है। जिस प्रेरित धारा की दिशा ऐसी होती है कि वह उसी का विरोध करती है जिसके कारण यह स्वयं उत्पन्न होती है। इसी प्रकार से आप कह सकते हैं कि जो उत्पन्न विद्युत वाहक बल होता है दोस्तों, यह क्या करता है, यह उसी का विरोध करता है जिसके कारण यह स्वयं उत्पन्न होता है। अर्थात यहाँ पर जो हो रहा है परिवर्तन फ्लक्स में, उसका क्या करेगा, यह विरोध करेगा, ठीक है, यह इसके फ्लक्स में परिवर्तन का विरोध करता है। और इसी प्रकार से क्या हम लोग इसकी दिशा निकाल सकते हैं प्रेरित विद्युत वाहक बल की, ठीक है। तो इसके जो मुख्य कारण है जिसके कारण यह उत्पन्न हो रहा है, तो उसी के विपरीत इसकी दिशा मान ली जाती है। यही हमारे प्रश्न का उत्तर है दोस्तों। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।